हेलो दोस्तों, आप सबका बहुत बहुत स्वागत है D2 इलेक्ट्रिकल स्टडी के एक और नए वीडियो में। आपने वर्कशॉप, कंपनी या कहीं जाते समय विभिन्न प्रकार के चिन्ह देखे होंगे। इनमें से कुछ परिचित होंगे, हो सकता है दूसरे चिन्ह आपने पहले कभी न देखे हो। ये सब हमें खतरों से सावधान करते हैं, चेतावनी देते हैं या फिर इंफॉर्मेशन देते हैं। तो इन्हीं चिन्हों को हम safety sign या सुरक्षा चिन्ह कहते हैं। आज के क्लास में हम इन्हीं सुरक्षा चिन्ह safety sign की स्टडी करेंगे। तो आज का क्लास स्टार्ट करते हैं। सुरक्षा चिन्ह सामान्यतः चार प्रकार के होते हैं। पहला निषेधात्मक चिन्ह, दूसरा आदेशात्मक चिन्ह, तीसरा चेतावनी चिन्ह, चौथा सूचनात्मक चिन्ह। अब इनको एक एक करके डिटेल में पढ़ते हैं। पहला है निषेधात्मक चिन्ह मतलब प्रोहिबिशन साइन। यह नाम से ही पता चलता है कि किसी जगह पर यह चिन्ह अगर दिखाई दे तो इसका मतलब जो चिन्ह दिखाई गया है वो काम करने के लिए यहाँ पे सख्त मनाही है। एग्जाम्पल से समझते हैं, जैसे do not extinguish with water मतलब यहाँ पे लगी आग पानी से न बुझाए। दूसरा नो स्मोकिंग मतलब धूम्रपान करना सख्त मनाही है। अब एग्जाम के दृष्टिकोण से अगर देखें तो इन चिन्हों का हमें डिज़ाइन, आकृति किस तरह से दी है, उसका बैकग्राउंड कलर कौन सा है, उसका चिन्ह का कलर कौन सा है, ये सब हमें पता रहना ज़रूरी है। तो इन चिन्हों का आकार गोलाकार, वृत्ताकार मतलब सर्कुलर होता है। इनका बैकग्राउंड कलर जो है वो सफ़ेद कलर का होता है। जो गोल बना होता है वो रेड कलर से बना होता है और उस पर क्रॉस होता है वो भी रेड कलर से होता है और इनका चिन्ह जो है वो काले रंग से बना होता है। अब दूसरा चिन्ह देखते हैं आदेशात्मक चिन्ह मतलब मैंडेटरी साइन। ये चिन्ह किसी नियम की अनिवार्यता को दर्शाता है, मतलब ये चिन्ह अगर किसी जगह दिया जाता है तो उस नियम का पालन करना अत्यावश्यक है। एग्जाम्पल से समझते हैं, सर की सुरक्षा के लिए हेलमेट पहने, वेयर आई प्रोटेक्शन, आँखों की सुरक्षा के लिए चश्मा पहने, हैंड वॉश मतलब हाथ स्वच्छ करें। इन चिन्हों की आकृति डिजाइन गोल वृत्ताकार होती है यानी सर्कुलर होती है। इनका बैकग्राउंड कलर ब्लू कलर का होता है और ब्लू कलर पे सफ़ेद रंग से चिन्ह बनाते हैं। चेतावनी चिन्ह वार्निंग साइन, ये चिन्ह किसी जगह पर खतरा दर्शाते हैं। एग्जाम्पल से समझते हैं, जैसे रिस्क ऑफ फायर मतलब आग का खतरा, रिस्क ऑफ इलेक्ट्रिक शॉक मतलब इलेक्ट्रिक शॉक लगने का खतरा। अब इनकी डिज़ाइन आकृति त्रिभुजाकार होती है।
इनका बैकग्राउंड कलर पीले रंग का होता है, बॉर्डर एवं चिन्ह काले रंग से बने होते हैं। अब देखते हैं चौथा चिन्ह, सूचनात्मक चिन्ह मतलब इंफॉर्मेशन साइन। ये चिन्ह हमें सूचना देते हैं, इंफॉर्मेशन देते हैं, जैसे कि यहाँ पे फायर एग्जिट है, यहाँ पे हॉस्पिटल है, यहाँ पे स्कूल है, इस तरह से। की डिज़ाइन आकृति चौकोर मतलब स्क्वायर टाइप की होती है। इनका बैकग्राउंड कलर ग्रीन होता है एवं चिन्ह वो बॉर्डर सफ़ेद रंग का होता है। तो ये चार महत्वपूर्ण साइन हमने यहाँ पे स्टडी की है। इनका प्रयोग आवश्यक सुरक्षा जैसे वर्कशॉप, कंपनी या हर जगह के लिए किया जाता है, जो आप सबको पता रहना बहुत ही ज़रूरी है। सो, आज के क्लास में इतना ही। ऐसे ही इलेक्ट्रिक नॉलेज के लिए लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट्स करना ना भूलें। तो मिलते हैं नए टॉपिक के साथ नए वीडियो में।